मेरा नाम है हरिया मैं काम करता हूँ बहुत बढ़िया खाता हूँ खाना और रोज गाता हूँ गाना अरे यार आज तो बहुत देर हो गई इस खतनाग जंगल को देख कर तो मेरे हाथ पैर ठंडे हो गए है अगर मैं वक्त पर गाउन नहीं पहुंचा तो मालिक बहुत नाराज हो जाएंगे तभी हरिया को एक आवाज सुनाई देती है सुनिये हरी जी अरे ये आवाज किसमे थी तभी हरिया को सामने कुछ दूर एक औरत खड़ी दिखाई देती है अरे भाई ये औरत अकेली इतनी रात को इस जंगल में क्या कर रही है चल कर पूछना पड़ेगा फिर हरिया अपनी बैल गाड़ी उस औरत के सामने लाकर रोग देता है और उससे पूछता है अरे सुनिये आप इतनी रात को इस खटरनाग जंगल में अकेली क्या कर रही है तब ही वो औरत मीठी आवाज में कहती है अरे हरुजी आप आगए मैं कब से आपका इंतिजार कर रही थी वैसे तो यहांसे काफी लोग गुज़र चुके हैं लेकिन मैं खास आपका इंतिजार कर रही थी अच्छा तुम सच कह रही हो मुझे तो यकीन नहीं हो रहा है वो क्या है ना आज तक किसी ने मुझे इतने प्यार से बात नहीं की हाँ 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 अरुजी मैं सच कह रही हूँ अब देर मत करिये और जल्दी से मुझे मेरे गर तक छोड़ दीजी हाँ हाँ कौनसे बड़ी बात है अभी छोड़ देता हूँ आप मेरे पीछे बैल गाडी में बैड जाएए और मुझे रास्ता बताते चलिए फिर वो औरत हर्या की बैल गाडी में बैड जाती है और हरिया बैल गाड़ी हागता हुआ आगे चल पड़ता है फिर उस औरत के बताय हुए रास्ते पर चलते चलते हरिया बैल गाड़ी लेकर एक काली गुफा के आगे आकर रुख जाता है हरिया उस औरत से पूछता है आप देवी जी आपका घर कहा है? यहां तो एक गुफा के अलावाब और कुछ नहीं है? तब ही अचानक वो औरत हवा में उड़ने लगती है देखते ही देखते उसका सुन्दर रोप एक दरावनी चुड़ैल में बदल जाता है और वो जोर जोर से हस्ती है अरे तु तो एक डंबर का बेल गुफ दिखला तु तो मेरी असाड़ी से मेरी बातों में आ गया अरे मर गया अरे ये तु एक चुड़ैल है ए भगवान बचा ले ये तो बड़ी डरावनी दिखाई दे रही है और फिर अगले ही पल हर्या की बैल गाड़ी में रखा सारा सामान हवा में उड़ता हुआ उस काली गुफा के अंदर चला जाता है और वो चुड़ैल भी उस गुफा के अंदर जाकर कही गायब हो जाती है हर्या ये नजारा देख बुरी तरह घबरा और परिशान हो जाता है अरे ये चुड़ैल तो मेरा सारा सामान लेकर कुफा में गायब हो गई अब क्या होगा अगर में गाव खाली हाथ गया तो मालिक मेरी अच्छी ख़वर लेंगे मेरी इस बात का कोई यकीन भी नहीं करेगा फिर आखिर वही हुआ हर्या के मालिक चंपक सेट को हर्या की किसी भी बात पर रग्ती भर भी यकीन नहीं हुआ चंपक सेट को लगा हर्या जूट बोल रहा है और उसने ही लालच में आकर सारा सामान हड़प कर लिया है फिर हर्या को बेई इमान समझ कर चंपक सेट उसे काम से निकाल दीता है अगले दिन अपने दुकान में परिशान बैठा चंपक सेट गुस्से में बड़बडाता है अरे दुकान में तो सामान बिलकुल भी नहीं है अब मुझे ही शेहर जाकर सामान लाना होगा फिर वो अपनी बैल गाड़ी लेकर शेहर चला जाता है शेहर से सामान लेकर जब चंपक सेट बापस गाउन लौट रहा होता है तभी उसे एक आवाज सुनाई देती है चंपक जी, ओ चंपक जी अरे ये तो कोई मेरा नाम लेकर मुझे पुकार रहा है फिर उस रास्ते में वही औरत खड़ी दिखाई देती है फिर क्या था? हरया की तरह चंपक सेट भी इस आउरत के पास अपनी बैल गाड़ी लेकर जाता है और वो भी उसकी चिखनी चुपडी बातों के मुझाल में फच जाता है फिर चुड़े उसे भी अपने गुफा तक लिय जाती है और उसका सारा सामान लेकर गुफा में गायब हो जाती है पिचारा चंपक सेट लाचार होकर खाली हाथ गाओं लोटाता है फिर ये उस जंगल में रूज की बात हो जाती है जो कोई भी शहसे कुछ लेकर गाओं की तरफ लोटता वो चुड़ैल उसे बेवकुफ बना कर उसका सारा सामान लेकर गुफ़ा में गायब हो जाती एक दिन हर्या एक लकड़ हारे को उसी जंगल की तरफ जाते हुए देखता है फिर हर्या उसे रोकते हुए कहता है अरे भाई क्यों अपनी मौत को दावत दे रहे हो मेरी बात मानो आगे जंगल में मत जाओ वहाँ एक बड़ी भयानक चुड़ैल रहती है लकड़ हारा हर्या की बातों को नजर अंदाज करते हुए कहता है अरे भाई मुझे पहले ही बहुत देर हो चुकी है मुझे जाने दो भाई शाम तक लकड़िया काट कर सहर के बाजार में बेचना है तुम अपनी ये कहानी किसी फुरसेत में बैठे इनसान को सनाओ मैं तो चला इतना कहकर लकड़ हारा वहाँ से आगे जंगल की तरफ चला जाता है फिर अगले दिन गाउं के मुख्या के घर के बाहर बहुत सारे लुट जमा हो जाते है तभी हाथ में कुलाड़े लिए खड़ा लकड़हरा कहता है अरे मुख्या जी अब आप ही हमें बचाईए उस जंगल वाली चुड़ेल से हमारा सारा काम तो सहर सही होता है अरे मुख्या जी उस चुड़ेल की वजह से तो मैं पूरी तरह बरबाद हो गया हूँ हम सब को मिलकर उस चुड़ेल का कोई इलाज करना पड़ेगा तभी बीड में खड़ा वीरा कहता है आप लोग चिंता मत करिये कल से वो चुड़ेल किसी को नहीं लूट पाएगी मेरे पास एक बहुत अच्छी तरकिव है तभी चंपक सेथ उसका मजाग उड़ाते हुए कहता है अरे तेरा नाम वीरा है तो क्या हुआ तुने अभी उस चुड़ेल को देखा नहीं है जा जाकर अपना काम कर बड़ा आया तब मुख्या जी कहते हैं नहीं नहीं चंपक सेथ मुझे लगता है हमें इस लड़के को एक भौका देना चाहिए फिर सभी गावाले मुख्या जी की बातों से सहमत हो जाते हैं और वीरा शाम को एक बैल गाड़ी में कुछ सामान लाद कर उस जंगल की और चल देता है वीरा ओ वीरा कहा जा रहा है तब भी वीरा मुड के देखता है वही चुड़ेल एक औरत के रूप में खड़ी है अरे बहन जी मैं आपको ही ढून रहा था देखिए मैं आपके लिए क्या लाया हूँ हैं? आरे वाँ तो खुद मेरे लिए इतना सामान लाया है तो ही अकेला गाओ में समझदार है जैसे ही चुड़ेल उस सामान पर से कपड़ा हटाती है एक भगवान शीव की तेज रोश्टी उसके अंदर मूर्ती से निकलती है और चुड़ेल अपने असली रूप में आकर जलने लगती है अरे मैं जल रही हूँ बचाओ देखते ही देखते वो चुड़ेल राख के साथ उर जाती है और सभी गाओ वाले भी वहाँ जाते है शिक्षा बुराई पे सदा अच्छाई की ही जीत होती है बेटा संदीप तू बड़े हो का करेगो? सादी करांगो मेरो मतलब है का बनेगो? दूला बनागो दूला अरे हराम खोर बड़े हो के का हासिल करेगो? यहां तो बता बव हासिल करेगो बव अबे मूरक बड़े हो के ममी पापा के लिए का करेगो यहां बता बव ले का आगो बव हराम खोर तेरे पापा तो ते कहा चामे चोटो सा मुन्नो सा लाला चामे